उन दोनों का रोज़ आपस में आमना सामना होता था क्योंकि उनका रास्ता एक ही था। वो एक दूसरे को पसंद करने लगे थे। एक दिन ऑफिस आने के बाद गोलू अपनी माँ से कहता है कि
माँ, साथ वाले पेड़ पे जो चिड़िया रहती है मुझे उससे शादी करनी है। आप उसकी माँ के पास जाओ रिश्ता लेकर मेरा, मैं उसे बहुत पसंद करता हूँ, मैं प्यार करता हूँ उससे। अरे बेटा, ये तो और अच्छी बात है, मेरे बेटे को लड़की पसंद आ गई, इससे बड़ी क्या बात हो सकती है। मैं तो अब अपने बेटे की धूमधाम से शादी करूँगी खूब।
गोलू कबूतर की माँ ये कहकर गोलू से सीधे चिड़िया के घर जाती है। लाडो चिड़िया आगे कालीन पर बैठी होती है और वो जाके लाडो से कहती है,
अरे बहन, आपकी बेटी भी मेरे बेटे को बहुत पसंद है। मैं आपकी बेटी को अपने घर की बहू बनाना चाहती हूँ। मैं उसको प्यार मोहब्बत से रखूंगी, अपनी बेटी बना के किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। अरे मेरी बहन, इससे अच्छी क्या बात हो गई, हम तो धन्य हो गए, मेरी बेटी की शादी आपके घर में हो जाएगी, वो बहुत खुश रहेगी। अरे पिंकी, ओ पिंकी, बात सुनो। ये क्या हो गया, क्यों शोर मचाया हुआ इतना? पिंकी बेटा, ये तुम्हारा रिश्ता लेकर आई है अपने बेटे के लिए।
पिंकी शर्मा के वहाँ से चली जाती है। उनकी शादी कल के दिन तय हो जाती है। वो दोनों शादी करके घर आते हैं और बहुत खुश होते हैं। अगले सुबह वो जब अपनी माँ के घर लेके उसको जाता है तो वहाँ पे वो उसकी माँ कालीन पे पड़ी होती है क्योंकि वो बहुत बीमार होती है। उन्हें नहीं पता होता कि उनकी माँ का ये आखिरी टाइम होता है।
अरे माँ, ये क्या हो गया, आप नीचे क्यों लेटी है माँ?
मेरे बच्चे रो ना, मेरी ज़िंदगी इतनी ही थी, तुम्हारी घर शादी होगी, अच्छे में काफ़ी है मेरे लिए।
अरे नहीं आंटी, हम आपको हॉस्पिटल लेके जाएंगे।
गोलू इतना कहता ही है कि उसकी माँ की सांसें ख़त्म हो जाती है और वो मर जाती है। फिर वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। वो काफ़ी परेशान रहती है और खुश भी नहीं होती, लेकिन उसकी सास और उसके पति उसको बहुत प्यार करते हैं। फिर वो हमेशा के लिए हंसी खुशी रहने लग जाती है। तो प्यारे बच्चों, कैसी लगी स्टोरी? हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें ताकि अच्छी अच्छी स्टोरी आपको मिलती रहे। अब नेक्स्ट स्टोरी में मिलेंगे, तब तक बाय बाय।